तो स्वागत है दोस्तों आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने यूट्यूब चैनल में, जहां पर हम सीखते हैं AutoCAD basic से लेके एडवांस तक। तो गाइस आज के सेशन में हम टॉपिक कवर करने वाले हैं कि हम अपनी ड्राइंग स्पीड कैसे बढ़ा सकते हैं बहुत सारे टेक्निक्स यूज़ करके AutoCAD में, जो कि है object snap, polar tracking, tracking system, वो सबसे हम देखते हैं हम अपनी ड्राइंग की स्पीड कैसे फास्ट कर सकते हैं। तो उसको स्टार्ट करने के लिए मैं अपना ब्लॉग खोल देता हूँ, जिसका लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया है। आप जाके वहाँ पे पूरा जो भी थियरी रिलेटेड पार्टिकल है इसका पूरा पढ़ सकते हो। तो सबसे पहले हम देखते हैं object snap tracking में क्या होता है। जैसे कि यहाँ पे मैंने लिखा है object snap, snap tracking, इसको ऑन ऑफ करने के लिए हमें प्रेस करना है एफ इलेवन और Object snap के ऑप्शन को ऑन ऑफ करने के लिए हमें प्रेस करना है एफ थ्री। अभी ये जो object snap है वो क्या करता है? Object snap tracks various points of object such as mid point, end point, intersection of two objects etcetera. और objectsnap से हम क्या कर सकते हैं? पैरेलल लाइंस बना सकते हैं, परपेंडिकुलर लाइंस बना सकते हैं। तो सबसे पहले हम हमारे object snap tracking ऑप्शन को देख लेते हैं AutoCAD में कैसे करते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले objectsnap हमको मिलता है Drafting सेटिंग्स के अंदर, जिसका शॉर्टकट कमांड है डी एस। तो मैं प्रेस करूँगा डी एस, तो आप यहाँ पर देख सकते हो डी सेटिंग्स आ गया है लिख के। मैं यहाँ से एंटर प्रेस करता हूँ तो यहाँ पे ये Polar tracking पे खुला है। उसके बाजू में है हमारे पास ऑप्शन objectsnap का। तो हम चले गए फ्रेंड्स यहाँ पर objectsnap के अंदर। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मैंने इसे ऑलरेडी ऑन रखा है। प्लस ये जितने भी इसमें objectsnap के ऑप्शन है, जैसे end point, mid point, centre, geometric centre, node, quadrant, X Y Z, जितने भी पॉइंट्स हैं यहाँ पे सब सिलेक्टेड है। तो मैंने इसको सिंपली ओके कर दिया। और, और एक चीज़ मैं आपको बता दूं कि अगर आपको पॉइंट्स ट्रेस करने में दिक्कत होती है तो क्या करना चाहिए, हम आगे आने वाले वीडियो में देखते हैं। तो सबसे पहले हमने देखा, फिर से एक बार मैं जाता हूँ इसके अंदर, तो हमने देख लिया यहाँ पे कौन-कौन से ऑप्शंस objectsnap के अंदर आते हैं। तो हम वापस हमारे ब्लॉक के अंदर जाते हैं एक बार। अभी यहाँ पे लिखा है while tracking any objects a plus sign is displayed on a tracking point with a green extension line with X mark. तो हम ये देख लेते हैं पहले ये दिखता कैसे है। तो यहाँ पे मैं रेफरेंस के लिए एक लाइन में अपना बना लेता हूँ। मैंने एक इंक्लाइन लाइन बनाया, आप स्ट्रेट भी बना सकते हो, कोई ऐसा हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है। तो मैंने पहले प्ले अभी किया है लाइन एंटर, मैंने और एक लाइन कमांड लिया है बिकॉज जब तक आप दूसरा कमांड नहीं लोगे object snap tracking पॉइंट को लोकेट नहीं करेगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हो ये नियरेस्ट लिख के आ गया, नियरेस्ट पॉइंट लोकेट कर रहा है बिकॉज ना ये मिड पॉइंट है ना ये एंड पॉइंट है, रैंडम बीच में कोई भी पॉइंट है इसलिए नियरेस्ट पॉइंट लोकेट कर रहा है। अगर हम यहाँ पर देखेंगे आते हैं तो यहाँ पे आ गया हमारे पास एंड पॉइंट। फिर हम इस पॉइंट पे आते हैं तो यहाँ भी आ गया एंड पॉइंट। अगर हम बीच में ट्रेस करते हैं तो हमें मिल गया यहाँ पे मिड पॉइंट। तो गाइस जो मैंने ब्लॉग में लिखा था यहाँ पे कि while tracking any objects a plus sign is displayed on tracking point, तो यहाँ पर आप देख सकते हो तीन प्लस साइन आ गया है, एक मिड पॉइंट पे और दो एंड पॉइंट पे, वहाँ पे तीन प्लस साइन आ चुके हैं। अगर मुझे ट्रेस करना हो कोई पॉइंट से तो अब वो जो ग्रीन एक्सटेंशन की बात कर रहे हैं हम, वो कैसे होता है हम वो देख लेते हैं। तो सबसे पहले मैं फिर से एक लाइन कमांड ले लेता हूँ। मैं यहाँ एंड पॉइंट पे गया। अभी क्या कर रहे हैं गाइस, देखिए ये एक वर्टिकली ट्रेस कर रहा है, ये जो ग्रीन लाइन है, और कर्सर के पास हमें एक क्रॉस मार्क दिख रहा होगा। तो एक ग्रीन लाइन है जो मैं कह रहा था, एक ग्रीन लाइन आ जाती है जिसको हम कहते हैं रबर बैंड भी कहते हैं। फिर अगर मैं हॉरिजॉन, ये हॉरिजॉन्टली भी ट्रैक कर रहा है, राइट। अभी क्या होता है फ्रेंड्स, अगर मुझे ये ट्रैकिंग बंद करना हो तो क्या करना है, मुझे मेरा कर्सर फिर से इसी पॉइंट पे लेके जाना है। जैसे कि मैं इस पॉइंट पे आ गया तो अब देख सकते हैं हमारा ट्रैकिंग बंद हो गया, और ट्रैकिंग चालू करना हो तो वापस इस पॉइंट पे आ जाओ, ट्रैकिंग स्टार्ट हो जाएगा। तो हमने देख लिया ये वर्टिकली ट्रैक कर रहा है और हॉरिजॉन्टली ट्रैक कर रहा है। बट अगर मुझे इसके ही इंक्लिनेशन में ट्रैक करना हो तो कैसे करेंगे, ये देख सकते हैं आप, यहाँ पे मैं लाया कर्सर और ये तुरंत ट्रैकिंग चालू कर लिया। तो यहाँ पे मैं एक चीज़ आपको और एक स्पेशल चीज़ बताना चाहता हूँ गाइस कि अगर आपका ये ट्रैकिंग ऑटोमेटिकली ऑन नहीं होता है, आपको कोई दिक्कत आती है पॉइंट ट्रैक करने में, तो आप एक सेटिंग कर सकते हो जिसकी वजह से बहुत ईजी हो जाएगा आपको ट्रैक करने के लिए। तो करना क्या है, उसके लिए आपको फिर से जाना है Drafting सेटिंग्स के अंदर। फिर यहाँ नीचे एक ऑप्शंस का टैब है, इस ऑप्शंस के टैब में जाना है। फिर यहाँ पे हमें आना है Drafting के ऑप्शन में। अब ये जो एपर्चर साइज़ है आप यहाँ पे सेट कीजिए या ज़्यादा कर लीजिए। एपर्चर साइज़ अगर आपने कम कर दिया तो ट्रैकिंग करने में बहुत सारी प्रॉब्लम्स आएगी। फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे करके दिखाता हूँ, मैं एपर्चर साइज़ ऑलमोस्ट बहुत कम कर दिया हूँ, ठीक है। अब मैंने किया यहाँ पे अप्लाई, ओके। तो अब अगर आप देखोगे मैं ट्रैक करने जाता हूँ, ये एंड पॉइंट पिक कर लिया। अब मैं हल्का भी डेविएट कर रहा हूँ तो आप देख सकते हो मेरा ट्रैकिंग पॉइंट चला जा रहा है, इसको मुझे पकड़ के लेके जाना पड़ रहा है। हल्का इधर ऊपर नीचे डेविएशन, वो पॉइंट मिस हो जा रहा है। और अगर हमने वही Drafting सेटिंग्स में एपर्चर साइज़ को बढ़ा दिया, ऑप्शंस के अंदर Drafting, ये एपर्चर साइज़ अगर मैं बढ़ा देता हूँ तो उसका जो रेंज है कवर करने का वो रेंज बढ़ जाता है, जिसकी वजह से हमें ज़्यादा एक्यूरेटली उसी पॉइंट पे नहीं जाना पड़ता है। तो अब हम फिर से देखते हैं हमारा ट्रैकिंग कितना स्मूथली हो रहा है। ये देख सकते हो ये पॉइंट मैंने पिक किया, ख़त्म हो गया। मैं वापस आता हूँ इस पॉइंट पे, पॉइंट ट्रेस हो गया है। अब देखिए कितना स्मूथली ये जा रहा है। आप देख सकते हो मेरा कर्सर कहाँ पर है और वो ग्रीन क्रॉस मार्क कहाँ पर आ रहा है, दोनों में डिफरेंस है, बट स्टिल वो पॉइंट सिलेक्टेड है और ये ऑब्जेक्ट ट्रेस हो रहा है। तो अब हम आगे की टॉपिक कवर करते हैं। हमारे ब्लॉग में हमने आगे लिया है Polar tracking. Polar tracking के अंदर अभी क्या है, अभी नॉर्मली जब हम ऑर्थो मोड ऑन रखते हैं तो वो परपेंडिकुलरली और हॉरिजॉन्टली ट्रेस करता है, in horizontal direction and in vertical direction. तो एंगल्स जो ट्रेस करेगा वो खाली 0, 90, 180 और 270 रहेगा। बट अगर मुझे कोई रिपीटेटिव एंगल है 15 डिग्रीज पे मुझे कंटिन्यू लाइन बनाना है तो फिर उसके लिए क्या करना चाहिए, तो उसके लिए हम यूज़ कर सकते हैं Polar tracking. अब ये Polar tracking क्या करेगा कि आपका जो भी एंगल्स है उस एंगल को फिक्स कर देगा। अगर आप कर्सर को मूव करोगे तो पर्टिकुलर एंगल पे इंक्रीमेंट होता है। सपोज आपने 10 डिग्री फिक्स कर दिया इंक्रीमेंट एंगल, तो वो ट्रेस करेगा 10 degrees, 20 degrees, 30 degrees, 40 degrees, 50 degrees with increment of 10 10 degrees, वो ऐसे ट्रेस करता है। और बाय डिफ़ॉल्ट जो हमें मिलता है एंगल्स AutoCAD के अंदर ऑलरेडी वो है 90 degree, 60 degree, 45 degree, 30, 22.5, 18, 15, 10 and 5 degrees. अगर आपको इसके बीच में रहना है तो आपको अलग से एंगल स्पेसिफाई करने का ज़रूरत नहीं पड़ेगा, आप डायरेक्टली सेटिंग्स में जाके कर सकते हो। बट अगर मुझे 20 डिग्री पे इंक्रीमेंट करना है तो क्या करना है मैं वो भी बताता हूँ। तो हम वापस स्विच करते हैं हमारे AutoCAD के अंदर। अब Polar tracking भी गाइस हमें मिलेगा Drafting सेटिंग्स के अंदर, तो हम चले जाते हैं Drafting सेटिंग्स के अंदर, डी एस एंटर। तो हम आ जाते हैं अब Polar tracking के अंदर। तो आप देख सकते हो यहाँ पे मैंने Polar tracking को भी ऑन रखा है और यहाँ पे इंक्रीमेंट एंगल है 45 डिग्रीज। अगर मुझे कोई दूसरा इनबिल्ट चाहिए था, जो मैंने बोला बाय डिफॉल्ट एंगल्स आते हैं 90, 45, 30, 22.5, 18, 15, 10 और 5, ये प्री डिफाइंड है। अगर मुझे 20 डिग्री करना है तो क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे नीचे ही ऑप्शन है एक एडिशनल एंगल्स का, इसको आप चेक कर दीजिए और यहाँ पे न्यू पे क्लिक कीजिए। न्यू पे क्लिक करके मैंने यहाँ पे 20 किया, आ गया, सॉरी मैं यहाँ न्यू करता हूँ और 20 लिख देता हूँ बस। तो आप देख सकते हो 20 यहाँ पे आ गया। अब इस ड्रॉप डाउन लिस्ट में मुझे 20 दिखना चाहिए, नहीं दिख रहा है तो हम इसे 20 करके एक बार देख लेते हैं। तो आप देख सकते हैं 20 डिग्री पे ट्रेस करना चालू कर दिया है।
दिख रहा है ये एंगल 20 डिग्री वहां पर, फिर ये आ गया 45, बिकॉज 45 डिग्री हमारा बाय डिफॉल्ट एंगल वो लेता है, तो हमने न्यू एंगल में 20 डिग्री डाल दिया <clears throat> और बाय डिफॉल्ट में 45 वो लेता है, इसलिए दोनों एंगल वो ट्रेस कर रहा है। अगर मुझे 40 डिग्री पे जाना होगा तो कैसे जाएंगे, मैंने एक लाइन ले लिया यहाँ पे। अभी गाइस अगर आप ध्यान से देखोगे तो मैं यहाँ पे और एक चीज़ दिखा देता हूँ। यहाँ पे एक्चुअल एंगल 37 डिग्री है और रिलेटिव पोलार 110 एंगल 20 डिग्री दिख रहा है। अब ये रिलेटिव पोलार हमें क्यों दिख रहा है, मैं उसका रीज़न भी आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ। तो हम गए Drafting सेटिंग्स के अंदर और आ गए Polar tracking में। तो आपको ये जो पोलार एंगल मेजरमेंट दिख रहा होगा यहाँ पे, इसके अंदर दो ऑप्शन मिलता है, एक एब्सोल्यूट और एक रिलेटिव टू लास्ट सेगमेंट। अब ये relative to last segment option on है, इसके लिए वो लास्ट सेगमेंट से 20 डिग्री ले रहा है, इसलिए रिलेटिव 20 डिग्री दिखा रहा है, बट एक्चुअल एंगल वो 37 का है। अगर इसे मैं एब्सोल्यूट कर देता हूँ तो ये रेफरेंस एक्सिस हॉरिजॉन्टल लाइन को कंसिडर करेगा और वहां से 20 डिग्री पे एंगल इंक्रीमेंट करेगा। तो हम ये भी देख लेते हैं एक बार। मैंने एक लाइन कमांड ले लिया, यहाँ पे क्लिक किया, आप देख सकते हो ये 0 डिग्री है। मैं ऊपर गया तो ये 20 डिग्री पे ट्रेस कर रहा है, तो आप देख सकते हो पोलार भी 20 डिग्री दिखा रहा है और एक्चुअल एंगल भी 20 डिग्री दिखा रहा है। फिर मैं ऊपर गया तो अब ये 45 डिग्री पे आप देख सकते हो 45 डिग्री एक्चुअल भी है और 45 डिग्री पोलार में भी है। बट हम अगर उसी सेटिंग को रिलेटिव टू लास्ट सेगमेंट कर देते हैं तो क्या फ़र्क पड़ेगा हमारे पास। हमने यहाँ से लाइन लिया तो ये जो लाइन का इंक्लिनेशन है इसको ये हॉरिजॉन्टल एक्सिस कंसिडर करेगा और यहाँ से 20 डिग्री को वो इंक्रीमेंट करना चालू करेगा। आप देख सकते हो एक्चुअल डिग्री 17 है बट रिलेटिव पोलर क्या आ रहा है 170 एंगल 0। तो यहाँ से हम ट्रेस करेंगे तो आप देख सकते हो एक्चुअल एंगल 37 है बट रिलेटिव पोलर एंगल 20 डिग्री है। तो अब हम कंटिन्यू करते हैं आगे का पार्ट। अभी नीचे एक फ्रेंड्स ऑप्शन है पोलार स्नैप का। अब ये पोलार स्नैप क्या करता है, अगर हमें एक पर्टिकुलर एंगल पे लाइन बनाना है और उस पर मुझे एक लेंथ भी स्पेसिफाई करना है कि मुझे पता है कि मेरे जो भी डायमेंशन है फाइव फाइव के इंक्रीमेंट में जाएंगे या टेन टेन के इंक्रीमेंट में जाएंगे या टू टू के इंक्रीमेंट में जाएंगे, तो मैं वहाँ पे एक इंक्रीमेंट लेंथ भी सेट कर दूंगा। तो सपोज यहाँ पे मैंने एग्जांपल दिया है कि मैंने डिस्टेंस को फाइव यूनिट सेट किया है, तो एंगल्स कैसे जा रहे थे 10 20 30 40 50 60 या 45 90 45 डिग्री का इंक्रीमेंट है, तो सिमिलरली लेंथ भी वैसे ही इंक्रीमेंट होके जाएगा। जैसे कि यहाँ पर फाइव का मैंने डाला तो लेंथ जाएगा five ten fifteen twenty twenty five and so on. तो हम ये भी देख लेते हैं।
मैं आ गया यहाँ पे, हम फिर से Drafting सेटिंग्स के अंदर जाएंगे, Polar tracking के अंदर नहीं, हमें ये स्नैप एंड ग्रिड के अंदर मिलेगा ऑप्शन, तो हम स्नैप एंड ग्रिड पे जाएंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हो polar snap का ऑप्शन ऑन है अभी, और यहाँ पे जो पोलर डिस्टेंस है इसको मैंने स्पेसिफाई किया है एज टेन। तो अगर मैं इसका स्पेसिंग में कुछ अलग कर देता हूँ, फॉर एग्जांपल समझने में इजी पड़े एट कर देता हूँ, eight, sixteen, twenty four, thirty two ऐसा ये इंक्रीमेंट करेगा। तो मैंने इसको एट कर दिया। तो गाइस बस इतना याद रखना, जब हम polar snap यूज़ करते हैं तो हमारा नॉर्मल स्नैप जो है रेक्टेंगुलर स्नैप वो बंद हो जाता है। जैसे कि आप देख सकते हैं जो स्नैप टाइप है, यहाँ पे मैंने ग्रिड स्नैप एक बार चालू किया तो मेरा ये स्नैप चालू हो जाता है, रेक्टेंगुलर स्नैप, जो एक्स और वाई एक्सिस पे टेन टेन मूव करता है। बट अगर मैंने polar snap को ऑन किया तो ये ऑप्शंस ऑफ हो जाते हैं। तो जैसे ऑर्थो मोड, ऑर्थोगोनल ट्रैकिंग को Polar tracking के साथ एक साथ यूज़ नहीं कर सकते हो, सिमिलरली हम रेक्टेंगुलर स्नैप और polar snap को एक साथ यूज़ नहीं कर सकते, जो कि मैंने अपने ब्लॉग में भी ये पॉइंट स्पेसिफाई करके दिया है नीचे, that you cannot use, कहीं मैंने लिखा है, मैं आगे ब्लॉग्स में आपको बता दूंगा। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। मैंने इंक्रीमेंट ले लिया है एट का पोलर डिस्टेंस। मैं Polar tracking में भी एक चेंज करता हूँ, मैं एब्सोल्यूट ले लेता हूँ और मेरा ये ट्वेंटी को मैं डिलीट कर देता हूँ, इसे मैं डिलीट करता हूँ और मैं इंक्रीमेंट एंगल ले लेता हूँ एज थर्टी डिग्री। मैंने किया ओके। अभी हमने यहाँ पे क्या ऑप्शन ऑन रखा है गाइस, एब्सोल्यूट ऑन रखा है, तो वो हमारा रेफरेंस एक्सिस लेगा हॉरिजॉन्टल एक्सिस को। तो मैं यहाँ से लाइन ले लेता हूँ। मैंने फर्स्ट पॉइंट स्पेसिफाई किया। अब जैसे ही मैं ऊपर मूव करूँगा ये थर्टी पे आ गया, तो आप देख सकते हो यहाँ पे वन सिक्सटी आ रहा है। अब मैं जैसा चेंज करूँगा one fifty two, one forty four, one thirty six, ये डायरेक्टली चेंज हो रहा है वन ट्वेंटी एट। और जैसे ही मैं इसको हटाऊंगा फिर ये रेस्ट्रिक्शन खत्म हो जाता है, because polar snap polar angles के साथ में चलता है। मैंने वहाँ पे थर्टी डिग्री का वहाँ पे इंक्लिनेशन दिया है पोलर सेटिंग्स में, तो वो लेंथ भी थर्टी डिग्रीज के लिए ही पिक करेगा। तो आप देख सकते हो यहाँ पे one thirty six, one twenty eight, one twenty, ये एट एट के इंक्रीमेंट्स पे चल रहा है पूरा, thirty two, forty, forty eight, fifty six, sixty four, seventy two, eighty, ninety six. तो अब हम देखते हैं हमारे आगे का टॉपिक। ये गाइस मैंने आपको एक्सप्लेन कर दिया है absolute and relative to last segment कैसे होता है Polar tracking में। अब नीचे कुछ टिप्स एंड ट्रिक्स दिया गया है जो आप मेरे ब्लॉग पे आके पढ़ लेना, ये मैं वीडियो में डायरेक्टली करके दिखाऊंगा। और ये सब चीज़ पॉइंट्स मैंने ऑलमोस्ट बोल दिया है, बस एक पॉइंट है यहाँ पे Direct distance entry का, ये मैंने एक्सप्लेन नहीं किया है, वो हम आगे देखेंगे कैसे होता है। Direct distance entry का जिक्र मैंने बहुत बार किया है आगे, तो हम देखते हैं वो कैसे होता है।
सबसे पहले नेक्स्ट टॉपिक हम ले लेते हैं about specifying distance length and angle. अब यहाँ पे क्या लिखा है guys, while creating और moving an object you can specify the direction by moving along a tracing point. You can specify the direction by moving along a tracing point and then directly enter the distance of length of the object. अब इसका मतलब क्या हुआ, while creating, अगर मैं कुछ ऑब्जेक्ट क्रिएट कर रहा हूँ या मुझे एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट पे ऑब्जेक्ट को मूव करना है तो उसमें क्या कर सकता हूँ, वो जो मेरा ग्रीन कलर का बैंड आया था एक्सटेंशन लाइन, हम उसके थ्रू कर सकते हैं। तो वो कैसे करना है हम वो देखते हैं। फॉर एग्जाम्पल अभी यहाँ पर एक लाइन है, मुझे फाइव हॉरिजॉन्टल एक्सिस पे ऑफसेट चाहिए यहाँ से और मुझे लाइन क्रिएट करना है, तो कैसे करेंगे। सबसे पहले मैंने लाइन कमांड ले लिया, हम इसके एंड पॉइंट पे आ गए। अब देख सकते हो हम हॉरिजॉन्टली मूव कर रहे हैं तो ये यहाँ पे एंड पॉइंट पिक कर रहा है। अब ये भी एट एट के ऑफसेट्स पे जा रहा है, बिकॉज थर्टी डिग्री हो तो जीरो थर्टी सब वो पिक करता है। तो मैं पहले वो सेटिंग वहाँ से जाके बंद कर देता हूँ। Drafting सेटिंग्स में गए हम, ये पोलर स्नैप का ऑप्शन ग्रिड स्नैप पे कर दिया और ये स्नैप तो मैं बंद ही कर देता हूँ। तो हम लाइन ले लिए, यहाँ पे देख सकते हो हमारा ट्रेसिंग चालू हो गया। अभी आपको दिख रहा होगा कि यहाँ पे 141.499 का ऑप्शन है। मैं कुछ क्लिक नहीं करूंगा, मैं सिर्फ मुझे फाइव के ऑफसेट पे चाहिए तो मैं फाइव करके एंटर कर दूंगा, देखते लाइन कहाँ से स्टार्ट होता है। तो मैंने एंटर किया फाइव एंटर, तो आप देख सकते हो लाइन कहाँ से स्टार्ट हुआ है। मेरा कर्सर 141 पे था और मेरा लाइन स्टार्ट हो रहा है फाइव से। तो समझ गए उसमें क्या कहना चाह रहा था मैं। While creating और moving and any object you can specify the direction by moving along. मैंने डायरेक्शन स्पेसिफाई किया, पॉजिटिव एक्स एक्सिस की तरफ है, हमें दूसरे साइड भी कर सकते हैं। अगर मुझे इस साइड लाइन चालू करना है तो मैं इस साइड ट्रेस करके फाइव प्रेस करूंगा, तो आप देख सकते हो यहाँ पे लाइन स्टार्ट हो गई है। और अगर मुझे राइट साइड में चाहिए तो पहला ट्रेसिंग मैं राइट साइड में चालू करूंगा और फिर फाइव एंटर करूंगा। अच्छा, मैंने लाइन कमांड डायरेक्टली ले लिया था, इसकी वजह से ये इशू आया, ऐसा नहीं। लाइन एंटर किया, मैंने वहाँ पे क्लिक कर दिया था एक्चुअली, यहाँ पे लेके ट्रेस किया, अब फाइव एंटर किया, तो हम देख सकते हैं यहाँ पे ऑफसेट फाइव का है यहाँ पे। तो गाइस अब आगे के कुछ थोड़े से पॉइंट्स बचे, हम वो ले लेते हैं। To specify a line without entering coordinates for second point move the, ये सब तो मैंने एक्सप्लेन कर लिया है। directentrysystem हम लास्ट में देखेंगे। अब यहाँ पर है Angle override. तो गाइस अगर सपोज मेरा ऑर्थो मोड ऑन है, जब वो नाइन्टी नाइन्टी डिग्री का ट्रेसिंग लेता है, तो मैं देख सकता हूँ मेरी लाइन सिर्फ दो एक्सिस में जा, दो तरीके से जा रही है, या तो हॉरिजॉन्टल जा रही है या तो वर्टिकल जा रही है।
बट अगर मुझे एक पर्टिकुलर एंगल पे जाना होगा तो फिर मुझे क्या करना है, तो उसके लिए क्या करना है, मैंने लाइन कमांड ले लिया, फर्स्ट पॉइंट स्पेसिफाई के लिए मैंने क्लिक ले लिया। अब मुझे कुछ नहीं करना है। आपको याद होगा एंगल के सिंबल के लिए हम रिलेटिव पोलर कोऑर्डिनेट्स में हमेशा लेस देन का साइन यूज़ करते थे, तो हम फिर से लेस देन का साइन यूज़ करेंगे। लेस देन का साइन यूज़ करके हम यहाँ पर एंगल डालेंगे थर्टी फोर्टी जो भी मेरा एंगल है। तो आप देख सकते हो मैंने थर्टी डाला तो ये ऑटोमेटिकली थर्टी डिग्री पे लाइन चालू कर दिया, नीचे जा रहा है और ऊपर जा रहा है थर्टी डिग्री पे। अब मेरा जो भी लेंथ या डायमेंशन रहेगा लाइन का, मैं डायरेक्टली स्पेसिफाई करके वो लाइन कंप्लीटली बना सकता हूँ। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे ये लाइन पे मैंने फिफ्टी का डायमेंशन डाला तो ये आ गया। तो इसका कमांड मैं आपको दिखा देता हूँ क्या है। यहाँ पर जैसे कि आप देख सकते हैं, मैं इसको ओपन कर देता हूँ अच्छे से। स्पेसिफाई नेक्स्ट पॉइंट जब भी आया था तो मैंने क्लिक नहीं किया, मैंने लेस देन का साइन डाल के थर्टी पुट करके एंटर किया, तो अपने आप यहाँ पे एंगल ओवरराइड थर्टी रीड करके उसने थर्टी डिग्री पे लाइन चालू कर दिया। तो गाइज ऐसे अगर हमारे पास बीच बीच में अगर एक आधा लाइन आ जाता है जो हमें इंक्लिनेशन पे चाहिए, उसको हम ऐसे बना सकते हैं। और एल्स हमारे पास दूसरा तरीका था रिलेटिव कोऑर्डिनेट सिस्टम का, जिसमें हम करते थे एल एंटर, फिर एक फर्स्ट पॉइंट स्पेसिफाई करते थे, फिर हम लिखते थे एट द रेट, मेरा डिस्टेंस है फिफ्टी का, फिफ्टी एंगल थर्टी। हम इस तरीके से भी कर सकते हैं, जैसा आपको पसंद आए, दोनों तरीका हमारे पास है, हम कैसे भी कर सकते हैं। अब गाइस तो हम आगे के टॉपिक्स ले लेते हैं। यहाँ पर एक है Tracking method. अब यहाँ पे Tracking method और directentrysystem में एक साथ लेना चाहूँगा, जो हमारे आज के सेशन का लास्ट टॉपिक है। तो ये Tracking method होता क्या है? अभी फॉर एग्जांपल मेरे पास दो लाइन है, या लाइन नहीं लेता हूँ मैं, एक सिंपल एग्जांपल ले लेता हूँ रेक्टेंगल का। मैंने यहाँ पे एक रेक्टेंगल क्रिएट कर लिया है। तो सपोज अगर मुझे ये रेक्टेंगल का सेंटर पॉइंट चाहिए तो आप क्या करोगे? आप या तो यहाँ से लाइन बनाओगे, राइट, और फिर सेंटर पॉइंट लोकेट करोगे, और एल्स इससे बेटर है मैंने लाइन लिया, इस पे रखा, तो ये डायरेक्टली सेंटर पॉइंट लोकेट कर रहा है इसका। ऐसे हम कर सकते हैं ट्रैकिंग। हमने क्या किया, लाइन कमांड लिया, मैं इस रेक्टेंगल पे जाके खाली प्लेस किया तो ऑटोमेटिकली सेंटर मास्क यहाँ पे दिखाने लगा कि ये इसका सेंटर है, ज्योमेट्रिक सेंटर है, करेक्ट है। तो हमें कुछ करने की ज़रूरत नहीं, हमें बस यहाँ से ट्रेस करके लेके जाना है। होप सो आपको समझ में आ गया होगा ये। अब और एक एग्जांपल ले लेता हूँ जहाँ पे मैं लेता हूँ लाइन कमांड। लाइन ले लिया मैंने, एक सीधी लाइन बनाई और एक इंक्लाइंड लाइन बना लेते हैं। तो गाइस अभी आप देख सकते हो ये दो लाइन इंटरसेक्ट तो हो नहीं रही है, बट मुझे एक लाइन बनाना है जो इनके इंटरसेक्शन से स्टार्ट हो। फॉर एग्जाम्पल ये लाइन यहाँ से मैं इसको आगे एक्सटेंड कर लेता हूँ, ठीक है। और ये लाइन जो है इसे भी मैं एक्सटेंड कर लेता हूँ। पोलर ऑन है, मैं पोलर ऑफ कर लेता हूँ। तो आप देख सकते हो कैसा वो ट्रैकिंग का जो ग्रीन वाला रबर बैंड था उसके ज़रिए कितने स्मूथली वो ट्रैक हो गया आगे तक। तो यहाँ पर हम देख सकते हैं स्पेस में कहीं ना कहीं आके वो इंटरसेक्ट करने वाला है। तो अगर मुझे इस इंटरसेक्टिंग पॉइंट से लाइन बनाना है तो क्या करना है, मैं इतना लंबा नहीं करने जाऊंगा कि मैं दोनों लाइन को एक्सटेंड करूँ फिर वापस उसे अपने ओरिजिनल जगह पे लाके छोड़ दूँ। तो उससे बेटर हम क्या करेंगे, हम ट्रैकिंग यूज़ करेंगे। मैंने एक लाइन कमांड ले लिया, यहाँ पे प्लेस किया, ये पीछे ट्रैक कर लिया, इसका लोकेशन हमारे पास आ गया है। अब कुछ नहीं करना है, अब यहाँ पे आना है, अब यहाँ से पीछे जाना है। आप देख सकते हो यहाँ पे ऑटोमेटिकली हमारे पास दो ट्रैकिंग पॉइंट्स, दोनों का इंटरसेक्शन वहाँ पे आ चुका है। तो अब हम यहाँ पे सिंपली क्लिक कर देंगे तो हमारा इंटरसेक्शन से लाइन स्टार्ट हो जाएगा। फिर हमें जहाँ मर्जी हो हम ये लाइन हमारा बना सकते हैं। अगर आपको नहीं समझा तो मैं और एक बार ये बता देता हूँ। हमने एल एंटर लिया, हमने इसके ऊपर रखा, तो आप देख सकते हो वहाँ पे एक ब्लैक कर्सर आ गया और इसका पार्ट ट्रेस करके छोड़ दिया। फिर हम यहाँ आ गए, अब इसे हम ट्रेस करते हुए ऊपर जाएंगे। आप देख सकते हो वहाँ पे इंटरसेक्शन पॉइंट आ गया है दोनों लाइन का, तो मैंने सिंपली क्लिक कर दिया तो वहाँ से लाइन ऑटोमेटिकली स्टार्ट हो जाएगा। तो गाइस अभी directentrysystem क्या है, ये directentrysystem क्या है, ये हमारा सिस्टम सबसे फास्ट काम करने का तरीका है। फॉर एग्जाम्पल मुझे यहाँ से एक एग्जाम्पल तो हमने ले लिया, यहाँ से फाइव के ऑफसेट पे बनाना है लाइन, तो मैंने इसको ट्रेस किया, मैंने फाइव किया, एंटर किया, फटाक से आ गया। फिर यहाँ पे ट्रेस किया, यहाँ गया, मैंने फिफ्टी डाला, अच्छा फिफ्टी का लाइन आ गया, सॉरी, ये सबको मैं पहले डिलीट कर लेता हूँ। हमने लाइन लिया, यहाँ से फाइव के ऑफसेट पे चाहिए था तो हमने डायरेक्शन दिखाया जहाँ पे हमें चाहिए, हमने फाइव किया और एंटर किया। फिर आ रहा है स्पेसिफाई नेक्स्ट पॉइंट। अब दोस्तों यहाँ पे क्या करना है, मैं डायरेक्टली यहाँ पे मेरा जो भी डिस्टेंस रहेगा मैं वो डिस्टेंस डाल दूंगा एक एंगल पे लॉक करने के बाद। फॉर एग्जांपल मुझे हॉरिजॉन्टल लाइन चाहिए तो जीरो पे है वो, मैं यहाँ पे डायरेक्टली अपना लेंथ डालूंगा एटी, लाइन बन गया। मुझे नीचे आना है, मैं डायरेक्टली डाल दूंगा फोर्टी, जो भी मेरा डिस्टेंस है डायरेक्टली सीधा न्यूमेरिक वैल्यू हम एंटर करेंगे। और अगर हम किसी एंगल पे जाना चाहते हैं तो हमें क्या करना पड़ेगा, एंगल ओवरराइड, एंगल का साइन डालेंगे हम। यहाँ पे मैंने एंगल डाल दिया ट्वेंटी डिग्री, तो आप देख सकते हो ट्वेंटी डिग्री पे चालू हो गया है, ये लॉक हो गया है इस एंगल पे। तो अब जो भी हमारा डिस्टेंस है हम डायरेक्टली वो डिस्टेंस डाल, डाल देंगे, फॉर एग्जाम्पल फोर्टी यूनिट्स, तो फोर्टी यूनिट्स का लाइन यहाँ पे क्रिएट हो जाएगा।
तो होप सो आपको अभी तक जितना हमने किया सब समझ में आ गया होगा। तो हमारा जो नेक्स्ट वीडियो रहेगा उसमें मैंने कुछ ट्यूटोरियल्स यहाँ पे बना के रखे हैं, हम ये ट्यूटोरियल्स एग्जीक्यूट करके देखेंगे कैसे होता है। तो मैं वो वीडियो आज शाम को अपलोड करूँगा, तब तक आप ये देखिए, ब्लॉग रीड कीजिए, टॉपिक को समझिए, फिर हम शाम को देखते हैं ट्यूटोरियल्स कैसे करना है। तब तक के लिए thanks for watching this video and please do like, subscribe my channel. Thank you.